नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। सूर्य का एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करने की घटना को संक्रांति के नाम से जाना जाता है। जब सूर्य वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में प्रवेश करते हैं तो उसे मिथुन संक्रांति के नाम से जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में मिथुन संक्रांति कब है, 15 या 16 जून को पुण्यकाल का समय क्या रहेगा, महापुण्यकाल का समय क्या रहेगा, पूजा की विधि क्या है और स्नान दान का महत्व क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी संक्रांति तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मिथुन संक्रांति के दिन सिलबट्टे की पूजा करने का विधान है। सिलबट्टे को धरती माँ का स्वरूप माना गया है। सिलबट्टे को दूध व जल से स्नान कराए, उसके पश्चात उनकी पूजा करें। इसके साथ ही मिथुन संक्रांति के दिन स्नान दान का भी विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन गेहूं, घी और अनाज का दान करना बेहद शुभ माना गया है। सूर्य संक्रांति के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें और सूर्य देव को अर्घ दें। सूर्य पूजा के समय लाल रंग के वस्त्र धारण करें। पूजन सामग्री में लाल चंदन, लाल फूल और तांबे के बर्तन का उपयोग करें। साल 2023 में मिथुन संक्रांति 15 जून 2023 दिन गुरुवार को है। पुण्यकाल का समय रहेगा शाम के छह बजकर उनतीस मिनट से सात बजकर बीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी बावन मिनट की। महापुण्यकाल का समय रहेगा शाम के छह बजकर उनतीस मिनट से सात बजकर बीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी बावन मिनट की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।